Hello everybody, welcome to ashishsinghlectures. I am Madiha Khan, your friend, who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम हमारा नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम क्या है, Bholi. तो Bholi से आप समझ गए होंगे कि एक छोटी सी लड़की के बारे में चैप्टर है जिसका नाम है Bholi, और ख़ुद भी ऐसी ही है वो, सिंपल सी भोली सी लड़की। ठीक है, उसका जो रियल नेम है वो कुछ और है, लेकिन चैप्टर में जो है उसको इसी तरीके से बोला जाता है और इसलिए उसका नाम Bholi रखा जाता है। ठीक है, इसके ऑथर का नाम जानो, ऑथर का नाम है K.A. Abbas. काफ़ी इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है जो आपको मोटिवेशन देता है कि भाई education बहुत ज़रूरी है, तो आपको पढ़ने की एक मोटिवेशन देता है और साथ में ही आपको ये लेसन भी देता है कि भाई पढ़ाई कर लो, काफ़ी ज़रूरी है पढ़ाई। ठीक है, तो आज स्टार्ट करते हैं। Her name was Sulekha, but since her childhood everyone had been calling her Bholi the Simpleton. ठीक है, अब उसका जो नाम है क्या है, सुलेखा है ना, लेकिन उसको बचपन से क्या बोला जाता है, Bholi द सिंपल्टन। सिंपल्टन मूर्ख है ना, बेवकूफ। She was the fourth daughter of Nambardar Ramlal, और वो नंबरलाल, नंबरदार रामलाल की चौथी बेटी थी। When she was 10 months old, she had fallen off the cot on her head and perhaps it had damaged some part of her brain. ठीक है, जब वो सिर्फ 10 महीने की थी तो वो गिर जाती हैं और उनकी चोट लग जाती है सर पे, जिसकी वजह से जो उनका ब्रेन का एक पार्ट है वो थोड़ा बहुत डैमेज हो जाता है ना। That's why, that, that was why she remained a backward child and came to be known as Bholi the Simpleton. और यही रीज़न है कि वो जो है थोड़ी हर चीज़ में पीछे रहती थी और उन्हें जो नाम जो सिंपल्टन बोला गया था वो भी शायद इसी वजह से दिया गया था। At birth the child was very fair and pretty. जब वो पैदा हुई थी तो काफ़ी सुंदर और काफ़ी गोरी थी। But when she was 2 years old she had an attack of smallpox. लेकिन जब वो 2 साल की थी तब उन्हें स्मॉल पॉक्स हो गए थे। Only the eyes were saved, but the entire body was permanently disfigured by deep black pock marks. सिर्फ आईज उनकी बच गई थी, बाकी उनकी पूरी बॉडी पे और फेस पे जो है पॉक मार्क्स हो गए थे। तो देखो, एक बेचारी बच्ची जो पहले तो 10 महीने में गिर गई थी, जिसका मानसिक संतुलन थोड़ा बिगड़ गया था, मानसिक संतुलन, फिर उसको 2 साल की उम्र में स्मॉल पॉक्स हो गए, जिसकी वजह से उसकी पूरी जो बॉडी थी वहाँ पर वो स्पॉट्स रह गए थे। तो देखो है ना, उस वजह से क्या था, उसको कोई इतना ध्यान नहीं देता था उस पर, क्योंकि वो ना तो इतनी अच्छी लगती थी ना उसमें इतनी इंटेलिजेंस थी। Little Sulekha could not speak, speak till she was 5, और इसी वजह से क्या था, वो जल्दी बोल भी नहीं पाई। 5 साल की उम्र में उन्होंने बोलना शुरू किया। And when at last she learn to speak she stammered. और फिर जब उन्होंने 5 साल की उम्र में बोलना शुरू किया, सीखा, तब भी वो क्या करती थी, थोड़ा हकलाती थी। The other children often made fun of her and mimicked her. अब जो दूसरे बच्चे थे वो उनका अक्सर मजाक उड़ाया करते थे और उनकी नकल उतारते थे, है ना, किसी की मिमिकिंग करना, नकल उतारना।
As a result she talked very little, और इसी वजह से कि सब उनका मजाक उड़ाते थे, वो बहुत कम बात करती थी। Ramlal had 7 children. रामलाल के कितने? 7 बच्चे थे। 3 sons and 4 daughters and the youngest of them was Bholi. 7 बच्चे थे जिसमें से 3 बेटे थे, 4 लड़कियां थी और जो सबसे छोटी लड़की थी वो कौन थी? Bholi. It was a prosperous farmer's household and there was plenty to eat and drink. और काफ़ी मतलब अच्छे फार्मर थे, उनके फादर जो अच्छा कमा लेते थे, तो काफ़ी खाने पीने का अच्छा रहता था उनके घर में। All the children except Bholi were healthy and strong. अब सिर्फ भोली को छोड़ के बाकी सारे बच्चे जो हैं वो काफ़ी हेल्दी और स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन भोली थोड़ी कमज़ोर थी। The sons had been sent to the city to study in schools and later in colleges. जो लड़के थे वो बड़े थे, उनको जो है शहर भेज दिया गया था पढ़ने के लिए, स्कूल्स में भी उन्होंने वहीं पढ़ा और फिर कॉलेजेस भी उन्होंने शहर में ही पढ़े। Of the daughters, Radha the eldest had already been married. जो सबसे बड़ी उनकी डॉटर थी राधा, वो ऑलरेडी शादीशुदा थी। The second daughter Mangla's marriage had also been settled. ठीक है, और जो दूसरी डॉटर थी उनकी मंगला, उसकी शादी भी पक्की हो चुकी थी। And when that was done Ramlal would think of the third Champa. और जब मंगला की शादी हो जाती तब वो चंपा के बारे में सोचते, तीसरी की शादी करने की सोचते। They were good looking healthy girls and it was not difficult to find bridegrooms for them. वो काफ़ी अच्छी थी दिखने में और हेल्दी भी थी, तो उनके लिए इतनी दिक्कत नहीं हुई दूल्हा ढूंढने में। But Ramlal was worried about Bholi. लेकिन रामलाल जो है वो भोली के लिए चिंतित रहता था। She had neither good looks nor intelligence. ना वो दिखने में अच्छी थी और ना ही उसका मानसिक संतुलन ठीक था। Bholi was 7 years old when Mangla was married. अब जब जो सेकेंड डॉटर थी मंगला, उसकी शादी हुई तब भोली कितने साल की थी? 7 साल की थी। The same year a primary school for girls was opened in their village. और उसी साल जब भोली 7 साल की हुई, उसी साल जो है एक प्राइमरी स्कूल खोला गया था गांव में लड़कियों के लिए। The tehsildar sahib came to perform its opening ceremony. और जो तहसीलदार साहब थे वो आए थे उसके इनॉग्रेशन के लिए। He said to Ramlal, as a revenue official, you are the representative of the government in the village and so you must set an example to the villagers. ठीक है, वो क्या बोलते हैं, वो रामलाल से बोलते हैं भाई कि तुम जो हो क्या हो, एक रेवेन्यू ऑफिशियल हो, है ना, तो तुम जो है क्या बोलते हो, तुम्हें जो है यहाँ पर, और तुम जो है गवर्नमेंट का यहाँ पे एक रिप्रेजेंटेटिव हो, तुम यहाँ पे गवर्नमेंट शो कर रहे हो गांव में, तो तुम्हें एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। You must send your daughters to school, तुम्हें अपनी लड़कियों को स्कूल भेजना चाहिए। That night when Ramlal consulted his wife, she cried, are you crazy? अब उस रात जब रामलाल अपनी वाइफ से ये सारी बात करता है तो, अ, उनकी वाइफ जो है कहती है आप पागल हो गए हो क्या?
If girls go to school who will marry them. अब वो भी ऑब्वियसली भाई पुरानी सोच की थी, वो भी कभी स्कूल नहीं गई, उन्होंने भी, उनके पेरेंट्स भी ऐसे ही थे। तो उन्होंने बोला अगर हमारी लड़कियाँ स्कूल जाने लगेगी तो उनसे शादी कौन करेगा। But Ramlal had not the courage to disobey the tehsildar. लेकिन रामलाल की हिम्मत नहीं थी कि वो तहसीलदार की बात को टाले। At last his wife said I will tell you what to do, send Bholi to school. At last उनकी वाइफ ने बोला कि भाई एक काम करो, भोली को भेजो स्कूल, है ना, चंपा को नहीं भेजेंगे। As it is there is little chance of her getting married with her ugly face and lack of sense. मतलब देखो एक मदर बात कर रही है अपनी खुद की बेटी के लिए कि ना एक काम करो, चंपा को तो नहीं भोली को स्कूल भेज दो, क्योंकि वैसे भी उसकी जो शादी के चांसेस है वो कम है, क्योंकि उसका फेस भी बिल्कुल भद्दा सा है और उसमें दिमाग भी नहीं है। Let the teachers at school worry about her, उसको टीचर्स पे छोड़ दो, है ना। मतलब यहाँ पे उसके खुद के पेरेंट्स भी जो हैं उनको कोई मतलब सिंपैथी, सिंपैथी नहीं थी भोली से। The next day Ramlal caught Bholi by the hand and said come with me. अब अगले दिन रामलाल जो है वो भोली का हाथ पकड़ के ले जाता है उसको कि चलो मेरे साथ, I will take you to school. Bholi was frightened, है ना। अब वो बोलता है मैं तुम्हें स्कूल लेकर चलता हूँ, तो भोली डर जाती है। She did not know what a school was like, उसे पता ही नहीं होता कि भाई स्कूल क्या चीज़ है। She remembered how a few days ago their old cow Lakshmi had been turned out of the house and sold. उसे बस ये ध्यान था कि भाई कुछ दिन पहले उनकी जो काव थी, गाय थी लक्ष्मी, उसे भी ऐसे ही बाहर ले गए थे और उसे बेच दिया गया था, तो शायद मेरे साथ भी यही कर रहे होंगे। No no no, she shouted in terror and pulled her hand away from her father's grip. उसको भी ऐसा लगता है कि ये भी मुझे जो है शायद बेच देंगे, घर से बाहर निकाल देंगे, तो वो जो है काफ़ी ज़ोर से चिल्लाती है और अपने फादर से अपना हाथ छुड़ा लेती है। What's the matter with you, you fool. अब वो कहते हैं तुम्हारे साथ प्रॉब्लम क्या है बेवकूफ़। रामलाल गुस्सा करता है। I am only taking you to school. Then he told his wife let I wear some decent clothes today और else what will the teachers and other school girls think of us when they see her. अब वो जो बोलता है कि तुम्हें प्रॉब्लम क्या है बेवकूफ़, तुम्हें मैं स्कूल ही तो ले जा रहा हूँ। फिर वो अपनी वाइफ से बोलता है कि इसको कोई अच्छे से कपड़े पहना दो आज, है ना, अदरवाइज टीचर्स और स्कूल के बच्चे हमारे बारे में क्या सोचेंगे। New clothes, clothes had never been made for Bholi. अब भोली के लिए कभी भी जो है नए क्लोथ्स नहीं बने थे। The old dresses of her sisters were passed on to her. उसकी जो बड़ी बहनें थी उनके जो भी पुराने कपड़े होते थे भोली वही पहनती थी। No one care to mend और वॉश हर क्लोथ्स, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था उसके कपड़े धोने से, सही करने से। But today she was lucky to receive a clean dress which had shrunk after many washings and no longer fitted Champa. लेकिन आज के दिन जो है उसको एक काफ़ी अच्छी क्लीन ड्रेस मिल गई थी जो धोने के बाद छोटी हो गई थी और अब चंपा को नहीं आती थी। She was even bathed and oil was rubbed into her dry and matted hair. और उसको जो है आज नहलाया भी गया और उसके बालों में तेल भी लगाया गया। Only then did she begin to believe that she was being begin, begin Being taken to a place better than her home. तब उसे यकीन आया कि हाँ उसके घर से अच्छी जगह उसे कहीं ले जाया जा रहा है। When they reached the school, the children were already in their classrooms. अब जब वो स्कूल पहुँची तो सारे बच्चे अपनी क्लास में ऑलरेडी बैठे हुए थे। तो यहाँ आप देख रहे हो कि भाई सिर्फ वो बच्ची बेचारी जिसमें उसकी खुद की कोई गलती नहीं थी, है ना, उसकी कोई गलती नहीं थी कि वो बीमार हो गई या उसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया, उसके साथ कितना भेदभाव होता था अपने खुद के घर में, उसके खुद के पेरेंट्स उसको अच्छे से नहीं रखते थे, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बच्चा अपना ही होता है ना भाई, तो पेरेंट्स को ये बात सोचनी चाहिए और आसपास के लोगों को भी ये चीज़ सोचनी चाहिए कि अगर कोई ऐसा बंदा है तो आप उसको काइंडनेस शो करो। Ramlal handed over his daughter to the headmistress. Ramlal जो है वो हेडमिस्ट्रेस को अपनी डॉटर सौंप देता है। Left alone the poor girl looked about her with fear laden eyes. अब बेचारी बच्ची जो है वो अकेली होती है, वहाँ पर किसी को जानती भी नहीं है, तो वो काफ़ी डर रही होती है। There were several rooms and each room girl like her squatted on mats reading from books और राइटिंग ऑन स्लेट्स स्लेट्स। तो काफ़ी सारे रूम्स थे और हर रूम में उसकी तरह कुछ लड़कियां थी जो नीचे मैट पर, दरी पर बैठी हुई थी, कुछ बुक्स पढ़ रही थी और कुछ स्लेट पर लिख रही थी। The headmistress asked Bholi to sit down in a corner in one of the classroom. Headmistress ने Bholi को बोला तुम भी जाकर बैठ जाओ। Bholi did not know what exactly a school was like and what happened there. Bholi को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि भाई स्कूल क्या होता है और वहाँ पर क्या किया जाता है, Bholi को कुछ पता ही नहीं था। But she was glad to find so many girls almost of her own age present there. लेकिन वो काफ़ी खुश थी अपनी उम्र की और लड़कियों को वहाँ देखकर। She hoped that one of these girls might become her friend. उसको आशा थी कि शायद इनमें से कोई लड़की मेरी दोस्त भी बन जाएगी। The lady teacher who was in the class was saying something to the girls but Bholi couldn't understand nothing. ठीक है, अब जो है जो लेडी टीचर थी क्लास में वो बच्चों को कुछ बता रही थी, पढ़ा रही थी, लेकिन Bholi को कुछ भी समझ नहीं आया। She looked at the pictures on the walls. बस वो जो वॉल पे पिक्चर्स लगी हुई थी सिर्फ वो ही देख रही थी वो। The colours fascinated हर, है ना, अब उसको जो है वो कलर्स देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा था। The horse was brown just like the horse on which the tehsildar had come to visit their village. जो हॉर्स था, जो घोड़ा था, वो भूरे कलर का था, वैसा ही जैसे तहसीलदार जो है जिस घोड़े पर आया था। The goat was black like the goat of their neighbour. जो बकरी थी वो काली थी बिल्कुल उनके पड़ोसियों जैसी। The parrot was green like the parrot she had seen in the mango orchard. और उसने मैंगो के खेत में जैसे वो देखे, गार्डन में जैसे, अ, तोते देखे वैसा ही तोता वहाँ हरा बना हुआ था। And the cow was just like their Lakshmi. और गाय उसको बिल्कुल कैसी अपनी लक्ष्मी जैसी लग रही थी। And suddenly Bholi noticed that the teacher was standing by her side smiling at her. और सडनली Bholi देखती है कि भाई टीचर जो है उसके पास खड़ी है और उसको देखकर स्माइल कर रही है। What's your name little one? अब वो जो है उससे पूछती हैं तुम्हारा नाम क्या है, तो Bholi बेचारी हिचकिचाती है। She could stammer no further than that. और उसके मतलब वो पूरा नाम भी अपना नहीं बोल पाती है। Then she began to cry and tears flowed from her eyes in a helpless Flood. और फिर वो जो है रोने लगती है। She kept her head down as she sat in her corner. और फिर वो जब बैठती है उसके बाद वो अपना हेड डाउन कर कर ही बैठी रहती है। Not daring to look up at the girls who she knew were still laughing at her. और उसको मतलब हिम्मत ही नहीं होती है, इतनी शर्म आ रही होती है क्योंकि जो बाकी लड़कियां हैं वो सारी क्या कर रही होती हैं, उस पर हंस रही होती है। When the school bell rang, all the girls scurried out of the room. ठीक है, अब क्या हुआ कि जब भाई, अ, स्कूल बेल बजी तो सारी की सारी लड़कियां जो हैं स्करीड होना, जल्दी जल्दी भागना, ठीक है, जल्दी जल्दी दौड़ना मतलब होता है ना, हम भी होता है ओ छुट्टी हो गई छुट्टी हो गई भागो, ऐसे सारी लड़कियां जो हैं जल्दी जल्दी भागने लगी। But Bholi dared not to leave her corner, लेकिन भोली जो है वो अपने कॉर्नर से नहीं हिल रही थी। Her head still lowered, she kept on sobbing. अभी भी उसका जो मुंह था वो नीचे ही था और वो अभी भी रो रही थी। Bholi, the teacher voice was so soft and soothing. अब जो टीचर है वो बिल्कुल नर्म से लहजे में भोली को आवाज़ देती है। In all, in all her life she had never been called like that. अपनी पूरी लाइफ में सात साल की उम्र में भोली को किसी ने भी इतने प्यार से कभी नहीं आवाज़ दी थी। It touched her heart. Get up, said the teacher. उसको बहुत अच्छा लगा। अब टीचर बोलती है उठो। It was not a command but just a friendly gesture. वो काफ़ी प्यार से बोलती है उसे। Bholi got up, now tell me your name. Bholi जो है उठ जाती है, वो बोलती है अच्छा अब मुझे अपना नाम बताओ। Sweat broke out over her whole body. अब वो बिल्कुल पसीने पसीने में हो जाती है। Would her stammering tongue again disgrace her? अब वो सोचती है कि भाई मैं फिर से जो है ऐसे हकला के बोलूँगी तो जो है मेरा फिर मजाक उड़ेगा। For the sake of this kind woman however she decided to make an effort. लेकिन उसने जब देखा कि सामने जो लेडी है वो काफ़ी अच्छी है, काइंड है, उन्होंने उसने जो है एफर्ट डालने का सोचा। She had such a soothing voice, she would not laugh at her. क्योंकि उसने इतने प्यार से भोली को बुलाया था तो भोली को ये था कि ये मुझ पर नहीं हंसेंगी। फिर भोली जो है धीरे धीरे हिचकिचाते हुए अपना नाम बताने लगती है। Well done, well done, the teacher encouraged her. अब वो जैसे जैसे बोलने लगती है टीचर जो उसको बढ़ावा देती है, हाँ अच्छा कर रही हो, अच्छा कर रही हो। ओ come on now, the full name. अब अपना पूरा नाम बताओ। तो भोली ऐसे हिचकिचाते हुए बोलती है Bholi. At last she was able to say it and felt relieved at it was a great achievement. ठीक है, और फाइनली वो अपना पूरा नाम बचा, बताती है और उसको काफ़ी जो है रिलीव्ड फील होता है, जैसे उसने कोई बहुत अच्छी बड़ी अचीवमेंट हासिल कर ली हो। तो टीचर प्यार से बोलती हैं well done. The teacher patted her affectionately and said, put the fear out of your heart and you will be able to speak like everyone else. ठीक है, अब जो टीचर है वो उसको प्यार से ऐसे थपथपाती हैं और बोलती हैं कि तुम्हारा ये जो डर है इसको अपने दिल से निकालो और तुम भी बाकियों की तरह अच्छे से बात करने लगोगी। Bholi looked up as if to ask really. Bholi इस तरीके से ऊपर देखती है जैसे वो पूछ रही हो सच में। Yes yes, it will be very easy. तो टीचर कहती है हाँ ये बहुत आसान है। You just come to school every day, will you come?
<coughs> सॉरी, तो बोलती है तुम बस रोज़ स्कूल आओ, आओगी ना? तो Bholi नॉडेड, Bholi नॉडेड मतलब भो-, Bholi अपना सर हिलाती है। No say it out loud, नहीं बोल के बताओ। तो वो धीरे धीरे हिचकिचाते हुए बोलती है yes. And Bholi herself was astonished that she had been able to say it. और Bholi खुद भी जो है आश्चर्यचकित रह जाती है कि वो येस बोलने के लायक थी। Didn't I tell you, now take this book. ठीक है, आप वो जो है उसको एक बुक देती हैं। The book was full of nice pictures and the pictures were in color. Dog, cat, cat, goat, horse, parrot, tiger and a cow just like Lakshmi. अब उसे एक बुक देती हैं जिसमें बहुत सारे कलर्स होते हैं और उसमें अलग-अलग एनिमल्स बने हुए होते हैं। And with every picture was a word in big black letter. और उस हर पिक्चर के साथ एक वर्ड लिखा होता है बिग ब्लैक लेटर्स में। In one month you will be able to read this book. ठीक है, अब जो टीचर है वो कहती है कि तुम एक महीने के अंदर देखना ये बुक पढ़ना सीख जाओगी। Then I will give you a bigger book, then a still bigger one. फिर मैं तुम्हें एक उससे भी बड़ी बुक दूँगी और फिर उसके बाद उससे भी बड़ी। In time you will be more learn than anyone else in the village. और थोड़े से टाइम में देखना तुम इतना ज़्यादा पढ़ी लिखी हो जाओगी जितना इस गाँव में कोई भी नहीं है। Then no one will ever be able to laugh at you. फिर किसी की हिम्मत नहीं होगी तुम पर हंसने की। People will listen to you with respect and you will be able to speak without the slightest stammer. Understand? लोग तुम्हारी बात सुनेंगे, रेस्पेक्ट करेंगे और तुम जो है बिना हकलाए बोलोगी। समझ आई? Now go home and come back early tomorrow morning. अब घर जाओ और कल जल्दी सुबह आ जाना। Bholi felt as if suddenly all the bells in the village temple were ringing and the trees in front of the schoolhouse had blossomed into big red flowers. ठीक है, Bholi को ऐसा फील हुआ कि भाई जो सारे टेम्पल्स हैं, मंदिर है विलेज के, उनकी घंटियाँ बज रही हैं और जो सारे बड़े-बड़े, अ, ट्रीज हैं स्कूल हाउस के बाहर, वहाँ पे बड़े-बड़े फूल उगे हुए हैं। Her heart was throbbing with a new hope and a new life. अब उसको एक नई आशा जग गई थी उसके अंदर और एक नई लाइफ की आशा थी उसके अंदर। Thus the years passed. ठीक है, अब जो है ऐसे ही कुछ साल निकल गए। The village became a small town. अब विलेज जो है एक छोटे से शहर में कन्वर्ट हो गया था। The little primary school became a high school. अब वो प्राइमरी स्कूल एक हाई स्कूल में कन्वर्ट हो गया था। There were now a cinema under a tin shed and a cotton ginning mill. अब वहाँ पे क्या क्या था, एक तो कॉटन गिनिंग मिल आ गई थी और एक सिनेमा भी आ गया था। The mail train began to stop at their railway station. अब उनके रेलवे स्टेशन पे भी ट्रेन रुकती थी। One night after dinner, Ramlal said to his wife, Then shall I accept Bishambar's proposal? Yes, certainly, his wife said. अब एक रात की बात है, खाना खाने के बाद जो है रामलाल अपनी वाइफ से पूछता है तो मुझे क्या विशंबर का ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? तो उसकी वाइफ कहती है हाँ बिल्कुल। Bholi will be lucky to get such a well to do bridegroom. Bholi जो है काफ़ी भाग्यवान होगी, उसको इतना अच्छा दूल्हा मिलेगा तो। A big shop, a house of his own and I have several thousand in the bank. काफ़ी बड़ी सारी उसकी दुकान है और एक खुद का घर है और काफ़ी सारे पैसे बैंक अकाउंट में हैं। Moreover he is not asking for any dowry, और सबसे अच्छी बात कि वो कोई दहेज भी नहीं मांग रहा है। That's right, but he is not so young, you know, almost the same age as I, I, I am, and he also limps. Moreover, the children from his first wife are quite grown up. अब उसका जो फादर है वो कहता है कि ये सब तो ठीक है, लेकिन तुम्हें पता है कि वो इतना जवान नहीं है, ऑलमोस्ट मेरी एज का है, प्लस थोड़ा सा लंगड़ा भी है, और दूसरी बात ये कि उसके जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी बड़े हैं जो उसकी पहली बीवी से थे। So what does it matter, his wife replied. उसकी वाइफ को जैसे Bholi की कोई फिक्र ही नहीं है ना, वो कहती है तो क्या फ़र्क पड़ता है, 45 और 58 is no great age for a man, 40-50 साल कोई बड़ी उम्र थोड़ी है आदमी के लिए। We are lucky that he is from another village and does not know about her pock marks and her lack of sense. हम तो इसी बात में खुश हो जाना चाहिए कि हम जो है लकी हैं कि वो दूसरे गांव से और उसको जो है Bholi के पॉक मार्क्स के बारे में और उसका जो मानसिक संतुलन थोड़ा बिगड़ा हुआ उसके बारे में पता नहीं है। मतलब वो क्या कर रहे हैं, एक तो Bholi इतनी छोटी है उसकी चाइल्ड मैरिज हो रही है, और दूसरी बात वो झूठ भी बोल रहे हैं कि Bholi जो है मतलब उसका ना तो मतलब Bholi का ना तो वो अगलीनेस या कुछ भी नहीं बता रहे हैं और ना उसका लैक ऑफ सेंस बता रहे हैं। If you don't accept this proposal she may remain unmarried all her life. अगर हम ये प्रपोजल भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो वो जो है अविवाहिता ही रह जाएगी। Yes but I wonder what Bholi will say. फिर उसका फादर कहता है लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि Bholi का क्या जवाब होगा। What will that witless one say, she is like a dumb cow. उसकी खुद की मदर बोल रही है, सोचो उसके बारे में कि भाई वो बेवकूफ़ क्या बोलेगी, वो तो एक बिल्कुल बेवकूफ़ सी गाय है। Maybe you are right muttered Ramlal. Ramlal कहता है शायद तुम ठीक ही बोल रही हो। In the other corner of the courtyard Bholi lay awake on her cot listening to her parents whispered conversation. ठीक है, अब Bholi दूसरे कोने से सारी बातें सुन रही थी। Bishambarnath was a well-to-do grocer. He came with a big party of friends and relations with him for the wedding. ठीक है, अब बिशंबरनाथ जो है वो काफ़ी मतलब अच्छा ग्रोसर था और वो काफ़ी सारे दोस्तों के साथ और रिलेटिव्स के साथ आया था वेडिंग के लिए। A brass band playing a popular tune from an Indian film headed the procession with the bridegroom riding a decorated horse. ठीक है, अब मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है कि भाई वो उन्होंने डिसाइड कर लिया कि हाँ उससे शादी कर देंगे। अब वो जो आ भी गया बारात वारात लेके। Ramlal was overjoyed to see such pomp and splendour. Ramlal जो है वो काफ़ी खुश हो गया था इतनी धूमधाम देखकर। He had never dreamed that his fourth daughter would have such a grand wedding. उसको बिल्कुल भी कभी उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि उसकी जो फोर्थ डॉटर है जो थोड़ी उनके हिसाब से अगली है और लैक ऑफ सेंस है उसमें, उसको इतनी अच्छी वेडिंग मिलेगी। Bholi's elder sisters who had come from the occasion were envious of her luck. और Bholi की जो बड़ी बहनें आई थी सारी वो उससे काफ़ी जल रही थी कि इतना अच्छा मतलब इतना पैसे वाला इंसान मिल रहा है उसको। When the auspicious moment came, the priest said, bring the bride. और जब वो मोमेंट आया तो पंडित जी ने बोला कि भाई दुल्हन को बुलाओ। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कैसे Bholi के साथ जो है कितना गंदा व्यवहार होता था और अब उससे बिना पूछे उसकी शादी भी तय कर दी गई थी और इवन उसकी शादी हो रही थी, लेकिन Bholi जो अपने पेरेंट्स से कभी कुछ नहीं बोलती थी, उसने जो है उनकी रिस्पेक्ट रखने के लिए क्या किया, एक्सेप्ट भी कर लिया कि ठीक है कोई बात नहीं, चालीस पचास साल का इंसान है, कोई बात नहीं, अगर मेरे पेरेंट्स खुश है तो मैं शादी कर लूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि उसके पेरेंट्स जिनको उनकी कुछ पड़ी नहीं है और सबसे ज़्यादा गुस्सा तो मुझे उसकी मदर पे आ रहा है जो इतना बुरा अपनी बेटी के लिए सोच रही थी, है ना। तो यहाँ पर जस्ट ऑपोजिट Bholi का नेचर था कि वो फिर भी अपने मदर फादर की इज्जत के बारे में सोच रही थी, ठीक है। अब आगे story में क्या होगा कि भाई यहाँ पे जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको लेसन मिलता है कि education काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब ऐसा क्या होगा, क्या Bholi की शादी हो जाएगी एक पचास साल के आदमी से, या फिर कुछ education ही कमाल दिखाएगी यहाँ पर, वो जानेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तो आज की क्लास यहाँ फिनिश करते हैं, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.